हेलो नमस्कार Students एंड जो भी पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है ना, सभी पेरेंट्स को मैं नमस्कार करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। मेरा नाम विनीत पांडे है, ठीक है, और आप देख रहे हैं 2Pi classes JUNIOR। ओके, शायद ये JUNIOR चैनल पे ही मैं ऑनलाइन आया हूँ। Yes I guess so, because अभी मैंने दूसरे चैनल पे भी लाइव किया था। यस करेक्ट। तो Students एंड पेरेंट्स सभी को मैं एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि मेरा एक दूसरा भी चैनल है जिसका नाम है 2Pi classes। आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, तो वो सीनियर क्लासेस का चैनल है, शायद आपको ना पता हो, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपने हमारे Class 8 के मैथमेटिक्स के वीडियोस देखे होंगे, Class 8 के मैथमेटिक्स के वीडियोस देखे होंगे आपने। बहुत सारे पेरेंट्स या बहुत सारे टीचर्स इस चैनल को, अ, फॉलो करते हैं। सबसे पहले मैं उनको थैंक यू बोलना चाहूँगा, ठीक है ना। मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि मेरी लाइव Online Tuition Classes चलती हैं। क्या मेरी online live tuition classes चलती हैं? Online live tuition classes चलती हैं। तो अब आप, आज मैं लाइव आया हूँ, आपने देखा बहुत समय से मैं कभी लाइव नहीं आया हूँ, आज मैं लाइव आया हूँ बिकॉज हर एक New Session में हम online live tuition classes को लॉन्च करते हैं और यहाँ पर कुछ सेलेक्टेड Students को, ओनली 15 Students को मैं यहाँ पर लूँगा। ध्यान से सुनिए बच्चों, ओनली 15 Students को मैं यहाँ पर लूँगा अपनी क्लास में। ओके, मतलब only 15 Students are allowed, correct. तो Class 8 से 9th क्लास में जो बच्चे Move कर रहे हैं वो जरा ध्यान दें। Class 8 टू Class 9th में जो बच्चे Move कर रहे हैं, तो आप मेरी online live tuition classes में आ सकते हैं। इन online live tuition classes में क्या होता है, online live tuition classes में आपको मैं online live tuition classes दूंगा। ध्यान से सुनिए बच्चों, यहाँ पर क्या होगा, या जो भी पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, या पेरेंट्स को भी इस वीडियो को आप दिखाइएगा, ठीक है। यहाँ पर वन टू वन इंट्रैक्शन होगा। वन टू वन इंट्रैक्शन का मतलब क्या होता है, देखिए ये मैं आपको बताऊं कि मेरी क्लासेस कैसे चलती हैं। शायद आपने ऐसी क्लासेस अभी तक नहीं ज्वाइन करी होंगी कहीं पर। तो मेरी क्लासेस इस तरीके से चलती हैं। ये मेरा स्टूडियो है यहाँ पर, करेक्ट। आप हमारे ऐप पे ऑनलाइन आओगे अपने मोबाइल पे या लैपटॉप पे या सिस्टम पे, जैसे भी आपको फैसिलिटी available है। ओके, सामने स्क्रीन लगी हुई है, हर एक टॉपिक को डिटेल में पढ़ाया जाएगा, ठीक है ना। और लाइव सेशन में ही आपके जो भी डाउट्स होंगे वो डाउट आप लाइव सेशन में ही मेरे से क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। माइक कंट्रोल आपके हाथ में रहता है, आप टीचर से यानी कि मेरे से आप बात भी कर सकते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट जो यहाँ पर मैं कवर करूंगा वो फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स को डिटेल में कवर करूंगा। आज मैं लाइव इसलिए आया हूँ बिकॉज अभी नया सेशन आ रहा है, तो बहुत सारे पेरेंट्स कोचिंग सेंटर्स, ट्यूशन्स को सर्च करते हैं, ठीक है ना। तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि आपने मेरे वीडियोस देखे हुए हैं तो आप मेरी क्लास में एनरोल कर सकते हैं। और सभी Class 8 के बच्चों को मैं बोलना चाहूँगा कि ये जो Class 8 से जब आप 9th में जाते हो, पेरेंट्स भी ध्यान से सुने, ठीक है। Class 8 से 9th में जब आप जाते हो, ठीक है, तो कॉन्सेप्ट्स बहुत ही ह्यूज जंप लेते हैं, मतलब Class 8 जैसा नहीं है ये, ठीक है। Class 9th में सिलेबस डिफिकल्ट है, ध्यान से सुनिए, Class 9th में सिलेबस डिफिकल्ट है और आपको चीज़ों को स्टार्टिंग से करना चाहिए, करेक्ट। अगर आपने यहाँ पर लेट किया तो आपको बहुत परेशानी होने वाली है, मतलब आपको मार्च अप्रैल से ही, मतलब आपके जब भी फाइनल एग्जाम्स फिनिश हो जा रहे हैं तभी से आपको सिलेबस में बहुत ही अच्छी तरीके से लग जाना चाहिए। अदरवाइज आपको 9th class में बहुत परेशानी का सामना करना पड़ सकता है और 10th class में आपके बोर्ड एग्जामिनेशन होंगे, ठीक है, तो वहाँ पर भी आपको परेशानी हो जाएगी। 8th class जैसा नहीं है या सिलेबस आपका थोड़ा सा हो ऐसा नहीं है, मैथमेटिक्स भी बहुत डिफिकल्ट है आपका, फिजिक्स भी बहुत वास्ट लेवल पे जाएगा, ठीक है, आपका केमिस्ट्री भी बहुत वास्ट लेवल पे जाएगा, ठीक है Students. तो यहाँ पर सभी पेरेंट्स को मैं बोलना चाहूँगा कि मैं ओनली फिफ्टीन स्टूडेंट, 15 Students को हर एक साल Class 9th में एनरोल करता हूँ, ठीक है, उनको अपनी क्लासेस में लेता हूँ और वो मेरे साथ यहाँ पर क्लासेस कर सकते हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स को मैं बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा। तो आइए देखते हैं क्लासेस में आपको क्या-क्या मिलेगा। सबसे पहले वन टू वन इंट्रैक्शन, ठीक है Students, यहाँ पर आप live one to one interaction कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि एक होम ट्यूशन की तरह ही होगा, आप मेरे से बात भी कर सकते हैं। यानी कि अच्छा, बहुत सारे पेरेंट्स कंफ्यूज हैं, आप ही पढ़ाओगे या कोई और, तो मेरी ही क्लासेस चलेंगी, परेशान मत होइए, ठीक है, मैं ही यहाँ पर क्लास लूंगा, ठीक है बच्चों, या जो भी पेरेंट्स देख रहे हैं, ओके। तो आपको परेशानी का यहाँ पर, आपको मतलब टेंशन नहीं लेना, कोई और टीचर पढ़ाएगा ऐसा कुछ नहीं है, मेरी क्लासेस चलेंगी, ठीक है ना। उसके बाद अगर आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स को डिटेल में लेके पढ़ना है in future, physics, chemistry and mathematics को अगर आपको डिटेल में लेके पढ़ना है इन फ्यूचर, ठीक है Students, तो आप मेरी क्लासेस में आइए, because यहाँ पर क्लासेस थोड़ा सा एडवांस लेवल की चलेंगी, हर एक टॉपिक को डिटेल में पढ़ाया जाएगा और फ्यूचर में जिन भी बच्चों को physics, chemistry and mathematics class 11th में लेना है, इस बात को ध्यान में रखते हुए ये क्लासेस चलती हैं, करेक्ट। नाउ इसके बाद टाइम टू टाइम आपको हम रिवीजन भी कराते रहेंगे। ये रिवीजन वाला पॉइंट और बैकअप क्लासरूम, ये दोनों पॉइंट को जरा ध्यान से समझिए। देखिए हमारे पास यहाँ बैकअप क्लासरूम्स भी अवेलेबल रहते हैं। बैकअप क्लासरूम्स क्या है, मान लीजिए बच्चों की मैं आपको लाइव सेशन में यहाँ पॉलिनोमियल पढ़ा रहा हूँ, जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ, या केमिस्ट्री का कोई चैप्टर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अब आपके स्कूल में कोई और चैप्टर आने वाला है, आपके टीचर ने बोला कि आफ्टर 1 वीक क्या है, टेस्ट है, कोई बात नहीं है, तो लाइव सेशन में तो मेरी क्लास चल ही रही है। मान लीजिए मैं पढ़ा रहा हूँ क्वाड्रेटिक इक्वेशन या पॉलिनोमियल, या एग्जांपल लेते हैं जस्ट, मैं पॉलिनोमियल पढ़ा रहा हूँ और आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन आने वाला है एग्जाम में, तो बैकअप क्लासरूम में हम आपको भेज देंगे। बैकअप क्लासरूम में क्या होगा, वहां पर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा, ठीक है, उसकी रिकॉर्डिंग्स आपको वहां पर मिल जाएंगी, तो आप उनको देख के जो भी 8 टू 10 डेज है आप प्रिपेयर कर सकते हो। और डेली मैं लाइव रहता हूँ, तो लाइव सेशन में आके आप मेरे से अपनी क्वेरीज को यहाँ पर क्लियर कर सकते हैं, ठीक है Students, ओके। नाउ इसके बाद टेस्ट, ऑब्वियसली अब इसमें कुछ पूछने की बात नहीं है भाई, अगर आपकी पढ़ाई होगी तो टाइम टू टाइम टेस्ट भी आपके यहाँ पर होंगे, ठीक है Students. इसके बाद नेक्स्ट है बच्चों WhatsApp group, correct, WhatsApp group. Now 24/7 यहाँ पर आप मेरे साथ बच्चों कनेक्ट रहेंगे, यानी कि आप अपनी पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, लेट नाइट आप रात के 10 बज रहे हैं, 11 बज रहे हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम आई, आप इस व्हाट्सएप पे क्या करोगे, अपने क्वेश्चंस की पिक एक लीजिए, एक उसकी पिक्चर लीजिए, फोटो क्लिक करिए अपने फ़ोन से और इस ग्रुप पे भेज दीजिए, और भी बच्चे होंगे इस ग्रुप पे, ठीक है ना।
तो मैं लाइव सेशन में आके आपके इस डाउट को क्लियर कर दूंगा, या हमारे पास अगर कोई बैकअप क्लासरूम में कोई वीडियो अवेलेबल है तो हम आपको वहाँ पर भेज देंगे, ठीक है ना। यानी कि बच्चों जैसे आप ऑफलाइन क्लासरूम्स में जाते हो तो ऑफलाइन क्लासरूम में क्या होता है, पहले तो मैं आपको बता दूं थोड़ा सा कि ऑफलाइन क्लासरूम्स और इसमें बहुत सारे पेरेंट्स परेशान होते हैं ना कि ऑफलाइन क्लासरूम में बहुत अच्छा होगा। देखिए ऑफलाइन क्लासरूम से भी आपका बच्चा जाके देख चुका होगा, I don't know आपने उसको कहीं एडमिशन कराया है या नहीं कराया है, ठीक है। बट मैं आपको बता दूं कि ये जो ऑनलाइन क्लास चल रही है, अब फ्यूचर ऑनलाइन का ही है, ठीक है, जो online classes चल रही हैं, इन online classes में मैंने भी आपको बताया ना कि आप वन टू वन इंटरेक्शन करोगे। ध्यान दीजिए, शायद ऐसी क्लासेस अभी आपने ना करी हो। ये देखिए, ये स्टूडियो होता है, ठीक है, यहाँ स्पीकर्स लगे हुए हैं, करेक्ट, सामने स्क्रीन है, बच्चा आएगा, क्लासेस चल रही है, बच्चे ने डाउट पूछा और हमने यहीं पे बच्चे से बात कर ली, बच्चे के डाउट यहीं पर क्लियर कर दिए, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। अभी तक आपने ऑनलाइन ऐसी क्लास कहीं पर नहीं करी होगी, इसलिए शायद आपको डाउट आ रहा होगा कि हम ऑफलाइन भेजें ना भेजें। तो ऑफलाइन से बेटर ऑप्शन है, बिकॉज अभी गर्मियों का मौसम आ जाएगा, आपका बच्चा आधे घंटे बाहर जाने में, आधे घंटे आने में, प्लस सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्या आपको इतना एक्सपीरियंस टीचर कहीं पर मिलेगा, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स का आप यूट्यूब पे सर्च करिए 2Pi classes, तो वहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड से ऊपर बच्चे हमारे साथ ज्वाइन है, करेक्ट। तो <clears throat> मैंने आपको बताया कि हर एक बच्चे को मैं लाइव नहीं पढ़ा सकता हूँ, but yes these are paid batches and कुछ बच्चे ओनली फिफ्टीन Students को मैं लेता हूँ यहाँ पर और उसको वन टू वन इंटरेक्शन करके, ठीक है, गाइडेंस देता हूँ पूरे साल। उस बच्चे को अच्छी तरीके से मैं तैयार करता हूँ जैसे फ्यूचर में बहुत अच्छा इन सब्जेक्ट्स में कर सके। तो आप इसको ऑफलाइन से कंपेयर मत करिए, ऑफलाइन से बेटर होगा ये आपके लिए, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि जो भी चैप्टर्स बच्चों को पढ़ने हैं उसके बैकअप क्लासरूम्स, ठीक है, सभी तरीके की रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल है, प्लस लाइव तो मैं रहता ही हूँ, प्लस कोई डाउट है तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चा मुझे फ़ोन कर सकता है, अभी नंबर मैं आपको बता दूंगा, या आप मुझे फ़ोन कर सकते हो कि भाई क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ये सारी चीज़ें, करेक्ट। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि ऑफलाइन क्लासरूम्स में अभी मैंने आपको बताया, ठीक है ना, <clears throat> ऑफलाइन क्लासरूम्स में अभी मैंने आपको बताया क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है ऑफलाइन क्लासरूम्स में। देखिए क्या होता है कि हम क्या करते हैं, हम बड़ी बड़ी ब्रांडिंग्स देख के, ठीक है, शायद आपने कभी फील भी किया हो, आपने अपने घर के आसपास किसी लोकल लोकल कोचिंग की ब्रांडिंग देखी हो या लोकल किसी कोचिंग सेंटर या बहुत बड़े ब्रांड का आपने कहीं पे एडवर्टीजमेंट देखा हो, अपने बच्चे को एनरोल करा दिया, तो वहाँ लमसम फी आप पूरे साल भर की एक साथ डिपॉजिट कर देते हो। अब आपके पास ऑप्शन नहीं होता क्योंकि आपका साल भर का बजट तो वही है ना, बच्चे को पढ़ाने का बजट तो वही है, ठीक है ना। तो आपने वहाँ डिपॉजिट कर दिया। अब क्या हुआ कि टीचर वहाँ से, मान लीजिए स्टार्टिंग में टीचर अच्छा था, अब टीचर चेंज हो गया, भाई आपने तो इंस्टीट्यूट को फीस दी हुई है, टीचर अब आपका चेंज हो गया, अब तो यही चीज़ है। तो यहाँ पर बच्चों साल भर मैं आपके साथ रहूंगा और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि फीस आप जो हमारे पास डिपॉजिट करेंगे ये मंथली पेमेंट सिस्टम होता है, सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए कितना कॉन्फिडेंस है मुझे अपनी क्लासेस पे कि यहाँ पर मंथली फी पेमेंट है, यानी कि मंथली आप आराम से ईजिली आप पे करोगे, ठीक है ना।
कोई भी लमसम, लमसम मीन्स पूरा अमाउंट आपको एक साथ नहीं देना है, तो आप इस तरीके से इस बात को समझें। तो किसी भी ऑफलाइन सेंटर में जाने से पहले आप मेरी क्लासेस को एक बार ज़रूर देख लें, करेक्ट। मैं लाइव सेशन उन बच्चों के लिए कर रहा हूँ जो बच्चे बहुत ही सीरियस हैं, बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, अपने डाउट्स को बहुत अच्छी तरीके से क्लियर करना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं लाइव सेशन कर रहा हूँ कि आप इधर उधर जाकर कहीं फंस ना जाएं। ऐसा होता है क्योंकि एक लिमिटेड अमाउंट है आपके पास साल भर के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने के लिए, ठीक है ना, तो वो कहीं आप एक साथ डिपॉजिट कर देते हो तो कभी-कभी प्रॉब्लम्स हो जाती है। मेरा एक्सपीरियंस है इसी फील्ड में हुए, मुझे पता है हर एक साल बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा होता है। फिर दोबारा पेरेंट्स के पास बजट नहीं होता कि वो दोबारा कहीं और ज्वाइन करें, फिर फिर धीरे धीरे बच्चे के कॉन्सेप्ट जाने लगते हैं, ठीक है। तो आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो आप मेरी क्लासेस में आइए और आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा, नो डाउट, ठीक है ना। उसके बाद मैंने व्हाट्सअप की बात आपको बताई, फिर रिकॉर्डिंग अवेलेबल है। अब मान लीजिए भाई आपका कुछ प्लान बन रहा है बच्चे को लेके कहीं बाहर जाने का, आप घूमने चले गए बीच में, या बच्चे की तबीयत ना, भगवान ना करे ऐसा हो, बच्चे की तबीयत मान लीजिए ख़राब हो गया, फीवर आ गया, कुछ हो गया थ्री टू फोर डेज़ के लिए, तो हमारे पास रिकॉर्डिंग्स भी अवेलेबल रहती है। मतलब जो भी लाइव सेशंस होंगे वो सारे के सारे आपकी लॉगिन आईडी में यहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएंगे, करेक्ट। तो बच्चा क्या कर सकता है, उसको आराम से अपनी सुविधा के अनुसार देख सकता है, ठीक है। तो ये भी फैसिलिटी है। अब मैं थोड़ा सा पेरेंट्स को यहाँ सचेत करना चाहूँगा। आपने हमारे बहुत सारे बहुत सारे टीचर्स भी हैं जिन्होंने हमारे वीडियोस को देखा हुआ है, ठीक है ना। <clears throat> तो अगर आपके घर में कोई बच्चा है जो 9th क्लास में जा रहा है तो उसको कुछ बातें ज़रूर बताइए, मैं आपको भी बताना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है जब बच्चा Class 8 से Class 9th में Move करता है, okay, class eight to class ninth में जब बच्चा Move करता है तो यहाँ थोड़ी प्रॉब्लम होती है। क्या प्रॉब्लम होती है? सबसे पहली प्रॉब्लम है कि जो पेरेंट्स हैं, अभी तक मान लीजिए बहुत सारी मदर्स हैं जो अपने बच्चों को घर पे पढ़ा रही होंगी, I know very well कि इस चैनल से देख के आप लोग यहाँ पर बहुत सारे मैथ्स के क्वेश्चंस देखते हो। मुझे टाइम नहीं मिला, नहीं तो मैं फिजिक्स केमिस्ट्री भी लेके आता, मुझे टाइम नहीं मिला, टाइम नहीं रहता मेरे पास, ठीक है ना। तो आपने सिर्फ मैथ्स के ही वीडियोस देखे होंगे, लेकिन अगर आप 2Pi classes पे जाओगे, यूट्यूब पे सर्च करिए जरा, यूट्यूब पे आप, मैं दिखा देता हूँ आपको थोड़ा सा, है ना, मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा, यहाँ पर आइए जरा, देखिए अभी बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, पेरेंट्स प्लीज़ ध्यान दें, यहीं से बच्चे की फाउंडेशन तैयार होती है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ सावधान रहना चाहिए बच्चे के करियर को लेके, ओके। ये देखिए आप ये सर्च करिए तो आपको ये मेरा चैनल मिलेगा। दूसरा मेरे पास एक्चुअल में टाइम नहीं होता, इसलिए मैं आपके इस Class 8 वाले चैनल पे मैं लाइव नहीं आ पाता हूँ, है ना, मतलब बहुत समय की बहुत कमी है, ठीक है, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। मैंने सोचा था फिजिक्स केमिस्ट्री भी पूरा करूँगा, बट ऐसी पॉसिबिलिटी हो नहीं पाती, बहुत सारी क्लासेस चलती हैं। ये देखिए ये 2Pi classes junior है, है ना, इस पे आप लोग देखते हो वीडियोस, और ये 2Pi classes है, सेवेंटी टू थाउजेंड Students हैं यहाँ पर। तो ये वाला आप देखोगे तो ये हमारा सीनियर क्लासेस का, इस पे आपको जेई की क्लासेस और ये सारा सब कुछ यहाँ पर आता रहता है, ठीक है ना। अच्छा ओके, तो इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो seven five zero three six double four one seven one. बहरहाल हम अपनी बातों पर लौट के आते हैं थोड़ा सा, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा मैं पेरेंट्स को सचेत करना चाहूँगा। अभी बच्चा जब एट्थ क्लास से 9th क्लास में जाएगा ना, तो जो आपका फिजिक्स का पोर्शन है, मतलब साइंस में जो होगा आपका फिजिक्स का portion, it is very difficult, okay. मतलब उसमें जो फर्स्ट चैप्टर आपको मिलेगा मोशन, वही बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। फिर बच्चे धीरे धीरे फ्रस्ट्रेट होने लगते हैं और पढ़ाई से दूर भागने लगते हैं। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि अभी जैसे बच्चे ने फाइनल दे दिया है ना, फाइनल एग्जाम फिनिश कर लिया बच्चे ने, ठीक है, तो मार्च क्या करता है, थोड़ा सा बच्चा मार्च में मज़े करता है, अप्रैल में भी मज़े करता है, जरा समझिएगा बात को, पेरेंट्स इस बात को समझ रहे हैं। मार्च गया, अप्रैल गया, है ना, मई गया आपका, धीरे धीरे गर्मी की छुट्टियां जो समर वेकेशन होता है वो सब चला जाता है, और धीरे धीरे जुलाई अगस्त आ जाता है। यहीं पे बच्चा देखिए, अब बच्चे के फ्यूचर के लिए सबसे घातक हो गया। क्या हुआ, आपने उसका कोई टीचर सर्च किया नहीं किया, I don't know, या किया तो वो टीचर अच्छा नहीं था, उसका एक्सपीरियंस नहीं था, उसको कहीं कोचिंग नहीं दी, उसने कहीं क्लासेस नहीं ली, थोड़ा सा मिस हो गया, समर वेकेशन में हम लोग घूमने निकल गए। यहाँ पर थोड़ा सा बच्चे को प्रॉब्लम आती है, और ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि पता है ये चैप्टर ही फिनिश करने में बहुत टाइम लगता है। Class 8 का चैप्टर नहीं है कि आपकी टीचर कोई इंपॉर्टेंट आपको बता देंगे कि भाई ये इंपॉर्टेंट है यहाँ से पढ़ के आ जाना, नहीं, ऐसा नहीं है। Class 9th में बहुत अच्छा लेवल का क्वालिटी क्वेश्चंस आते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। आप एक तरीके से समझिएगा ध्यान से, सभी पेरेंट्स सुने ध्यान से, सभी पेरेंट्स प्लीज ध्यान से सुने। बच्चे का जो फिजिक्स केमिस्ट्री यहाँ पर मैथमेटिक्स तैयार हो रहा है वो बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए अब तैयार हो रहा है, यानी कि जो बोर्ड एग्जामिनेशन क्लास टेंथ में क्वेश्चंस आते हैं वो 9th क्लास से भी क्वेश्चन आते हैं, प्लीज ध्यान दें। टेंथ क्लास में ये मैं आपको आपको कोई लोकल होम ट्यूटर आप सर्च करोगे ना, आपको ये बातें नहीं बताएगा, क्योंकि तेरह वर्ष हो गए मुझे लगभग, थर्टीन ईयर से मैं ऑनलाइन, थर्टीन ईयर से मैं फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स को पढ़ा रहा हूँ। अब तो मैं प्योरली ऑनलाइन पढ़ाता हूँ। बहुत सारे बच्चों को मैंने गाइड किया है ninety eight, ninety nine board examination में, आप मेरे कम्युनिटी टैब पे देख सकते हो, 2Pi classes वाले चैनल पे, ठीक है ना। तो वहाँ पर बच्चों ने बहुत अच्छा स्कोर किया मेरे गाइडेंस में। तो अगर आपका बच्चा 9th क्लास में मेरे पास है, टेंथ क्लास में मेरे पास है, तो टेंथ क्लास में उसके कोई भी एक मार्क्स काट ही नहीं सकता है, बिकॉज ये एक जर्नी है जिसको आपको फील करना है, ठीक है ना। ये जर्नी एट्थ क्लास के बाद स्टार्ट हो जाती है, और आप लोग कहीं ना कहीं लेट करते हैं, आप लोग कहीं ना कहीं लेट होते हैं, बच्चा समझ नहीं पाता, बच्चा छोटा है अभी। और चैप्टर देखिए मोशन, ठीक, फिजिक्स देखा 9th क्लास का फिजिक्स, फिजिक्स 9th क्लास का डिफिकल्ट हो जाता है बच्चे के लिए, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है ना। इसमें ही आपके कम से कम कितने, कितने क्वेश्चंस होंगे, 500 अच्छे क्वेश्चंस होंगे, 500 जो बच्चे को लगाने होते हैं, ठीक है। बच्चा समझ नहीं पाता है, परेशान हो जाता है, फिर धीरे धीरे पढ़ाई से जाने लगता है वो। एक चैप्टर नहीं आएगा 9th क्लास का सीन सुनिए, एक चैप्टर नहीं आएगा दूसरा नहीं समझ में आएगा, दूसरा नहीं आएगा तो तीसरा नहीं समझ में आएगा, और इस तरीके से पूरा फिजिक्स उसका चला जाता है। यही प्रॉब्लम आपकी होती है केमिस्ट्री के साथ, ठीक है, यही प्रॉब्लम आपकी होती है केमिस्ट्री के साथ। अब केमिस्ट्री में भी यही है, क्या आप केमिस्ट्री को Class 8 की तरह समझ रहे थे, लेकिन ये ऐसा नहीं है। 9th क्लास की केमिस्ट्री को अलग लेवल से पढ़ना चाहिए, अलग तरीके से पढ़ना चाहिए, ठीक है। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, कॉन्सेप्ट यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे हैं, ठीक है ना, <clears throat> ओके। और केमिस्ट्री जितना अच्छा आप 9th क्लास में करके जाएंगे Students, टेंथ क्लास के बोर्ड एग्जामिनेशन में, बिकॉज जो टेंथ क्लास का बोर्ड एग्जामिनेशन है उसकी प्रिपरेशन एक साल नहीं होती, दो साल होती है। 9th में भी अच्छी तरीके से पढ़ा जाता है और टेंथ में भी अच्छी तरीके से पढ़ा जाता है। 9th कहीं ना कहीं हम लोग मिस कर देते हैं। अब मैं हर एक साल देखता हूँ टेंथ क्लास का जो हमारा बैच आता है पेरेंट्स, ठीक है, सभी गार्जियंस को मैं बताना चाहूँ, शायद आपको ना पता हो, ये बच्चे 9th क्लास में नहीं पढ़ते हैं, या पढ़ते भी हैं तो अभी मैंने आपको बताया ना कि भाई आपको टीचर ऐसा मिल गया जिसका एक्सपीरियंस नहीं था, जिसका केमिस्ट्री से कुछ लेना देना नहीं था, फिर भी वो केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, ऐसा होता है, ठीक।
तो अब यहाँ उसको प्रॉब्लम आई। अब टेंथ क्लास के बोर्ड एग्जामिनेशन में तो उसके लिए आफत हो जाती है, उसके हाथ पैर फूलने लगते हैं, बोलता है आप मैं कैसे याद करूँ इतनी सारी केमिकल रिएक्शंस। तो उनका ट्रिक होता है, उनका तरीका होता है, ठीक है ना, उसके लिए हमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स पता होने चाहिए। तो वो धीरे धीरे हमें Class 8 से जब हम 9th में आते हैं, धीरे धीरे पूरे 9th class में हमें डाइजेस्ट करना होता है, ठीक है ना। और यही सारी चीज़ें हम लोग मिस करते हैं। पेरेंट्स को कोई बताने वाला होता नहीं, आप किसी कोचिंग में जाओगे तो आपसे अच्छी अच्छी बातें करी जाएंगी और आपको एनरोल वहाँ पर कर लिया जाएगा। हालांकि मैं भी अच्छी अच्छी बातें कर रहा हूँ नो डाउट, लेकिन आपने मेरा अनुभव मेरे वीडियोज़ में देखा हुआ है, ठीक है, और आप 2Pi classes class senior classes पे भी देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं यूं ही बात नहीं कर रहा हूँ, ये बहुत अनुभव मैंने लिया हुआ है 12-13 वर्षों का, तब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। ओके, तो 9th class से जब बच्चा टेंथ में जाता है तो परेशान हो जाता है, क्योंकि 9th class में नहीं पढ़ा। तो जितनी अच्छी प्रिपरेशन आप Class 9th में यहाँ पर करेंगे बोर्ड एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए, है ना, उतना अच्छा क्लास टेंथ में आप परफॉर्म करेंगे। तो I think आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी, ठीक है ना। ओके, और यही है आपका मैथमेटिक्स का भी यही है कि मैथमेटिक्स में भी आप इसको Class 8 का मैथमेटिक्स मत समझिएगा Students. ओके, मैथमेटिक्स आपका Class 9th का डिफिकल्ट है, Class 9th डिफिकल्ट है, एक बहुत अच्छा लेवल का चेंज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो जितना अच्छा आप 9th class में अच्छी तरीके से पढ़ के जाएंगे, क्लास टेंथ में भी उतना। मेरे जो बैचेस चलते हैं, मेरी जो क्लासेस चलती है ना सीनियर क्लासेस में, मैं आपको बताऊं, जैसे कि 9th class में और टेंथ क्लास में जिसने दोनों साल पढ़ा मेरे से, ओके, मतलब मेरी क्लासेस में, अब 9th class में फाउंडेशन अच्छा है तो टेंथ क्लास में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, यानी कि 98, 99 इस तरीके से उसके मार्क्स आते हैं, ठीक है। और वहीं पर जो टेंथ क्लास में आता है, लेट हो जाता है, तो उस फिर मतलब वो उसको कंपेयर, मतलब उस उसको वो नहीं पकड़ पाता, उस बच्चे के इक्वल वो नहीं आ पाता है ना। मैं किसी बच्चे को ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपटीशन करो आपस में, लेकिन मैं एक बात बता रहा हूँ भाई, जो नॉलेज डाइजेस्ट करने के लिए मुझे 9th class पूरा मिला हुआ है, वो अगर मैं वेस्ट करूंगा तो मैं टेंथ में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा, ठीक है ना। ओके, करेक्ट। तो <clears throat> ये सारी चीज़ें हैं, I think आपको मेरी बात समझ में आई होगी, करेक्ट Students. ओके, <clears throat> तो मैथमेटिक्स भी आपका ऐसा आपको स्टार्टिंग से पढ़ना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। अच्छा, अब बहुत सारे पेरेंट्स यहाँ पर डाउटफुल होंगे कि एनसीईआरटी में कंटेंट नहीं अच्छा दिया हुआ है, एनसीईआरटी तो बहुत पतली बुक है 9th class की और उसमें फिजिक्स बहुत कम दिया है, केमिस्ट्री बहुत कम दिया है, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। बहुत सारे गार्जियंस, बहुत सारी मदर्स जो अपने बच्चों को पढ़ाती हैं, मैं उनसे बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है। देखिए, पता है क्या होता है, एनसीईआरटी में अमृत छुपा हुआ है, यस। अब ये डिपेंड करता है कि कौन सा मेंटोर, कौन सा टीचर आपके साथ में खड़ा हुआ है, ठीक है। किसने उस, आपने हमारे वीडियोस Class 8 में देखा होगा किस तरीके से हमने जो आपके ट्राई दीज वाले क्वेश्चंस हैं, या जिन्होंने अच्छी तरीके से फॉलो किया होगा, मैं उनसे बात कर रहा हूँ, ठीक है, ट्राई दीज वाले क्वेश्चंस हैं और किस तरीके से आपके जो बीच बीच में एग्जाम्पल्स दिए रहते हैं, हमने वहाँ डिटेल में चीज़ों को बताया हुआ है, वहाँ से आपने बहुत कुछ सीखा होगा, ठीक है। तो आपका बच्चा भी इसी तरीके से सीखेगा। तो ये टीचर पर डिपेंड करता है कि जो एनसीईआरटी का कॉन्टेंट है ना, एनसीईआरटी के साथ एक और बुक चलती है जिसका नाम है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, ठीक है। इन दोनों बुक्स को ही अगर हमने अच्छी तरीके से फॉलो कर लिया, ये टीचर की जिम्मेदारी है, यानी कि मेरी जिम्मेदारी है, ये मेरे अनुभव की जिम्मेदारी है, ये मेरे एक्सपीरियंस की जिम्मेदारी है कि मैं किस तरीके से उस अमृत को वहां से निकाल के लेके आऊं और बच्चे को लाइव सेशन में दूं। मतलब रेफरेंस बुक आप लोग बहुत सारी फॉलो करते हो, रेफरेंस बुक फॉलो करने से कुछ नहीं होता है।
मैं आपको बताऊँ कि जो एनसीईआरटी लिखता है वही कंटेंट इतना इनफ है ना कि अगर उसको ही बहुत अच्छी तरीके से बच्चे को बता दिया जाए, ठीक है, तो बच्चा फ्यूचर के लिए बहुत अच्छी तरीके से तैयार हो जाता है। तो ये टीचर पे डिपेंड करता है कि वो एनसीईआरटी के ही कंटेंट को कितने अच्छे तरीके तरीके से उससे ही क्वेश्चंस बना बनाकर लाइव सेशन में बच्चों के साथ डिस्कस करे, क्लास में बच्चों के साथ डिस्कस करे, ठीक है ना। अच्छा, अब जाते जाते, क्योंकि समय की बहुत कमी है, मैं लाइव जल्दी आता भी नहीं हूँ, जाते जाते मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इन क्लासेस में एनरोल करना चाहते हैं, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि only serious candidates can contact, ठीक है। देखिए, हर एक बच्चे को ना मैं पढ़ा सकता हूँ, ना हर एक बच्चा मेरे से पढ़ सकता है, ठीक। तो अगर आप एक हार्ड वर्किंग पर्सन है, हार्ड वर्किंग है अगर आप, मतलब जैसे मैं मेहनत करूंगा, आपने देखा है हमारे वीडियोस में, ठीक, वैसे अगर आप भी मेहनत करना चाहते हैं, अगर आपको सब्जेक्ट को सीखना है, अगर आपको एक गुरु गुरु चाहिए, अगर आपको एक मेंटोर चाहिए, तो आप मेरी क्लासेस में आइएगा, वरना तो दुनिया में बहुत कुछ चल रहा है, आप कहीं पर भी जा सकते हैं, कहीं पर भी पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि मैं बहुत ही डेडिकेशन के साथ पढ़ाता हूँ, बहुत ही हार्ड वर्क के साथ पढ़ाता हूँ, ठीक है। और मेरा टारगेट रहता है बच्चे को किस तरीके से तराश के एक फ्यूचर के लिए तैयार किया जाए, करेक्ट। तो बच्चे को भी उतने एफर्ट लगाने चाहिए, पूरा एक्सपीरियंस, पूरा अनुभव वो मेरा यहाँ यूटिलाइज कर सकता है, ठीक है ना। तो only serious candidates can contact, okay. Please अचानक से फ़ोन मत बजा दीजिएगा, बहुत सारे कॉल्स आते हैं, उसको हैंडल करना मेरे लिए मुश्किल होता है, correct. So only serious candidates can contact, ठीक है। हर एक बच्चे के लिए नहीं है ये क्लासेस, पढ़ने वाले बच्चों के लिए, मन लगा के पढ़ने वाले बच्चों के लिए। तो only serious candidates can contact. Contact कैसे करना है, डोंट कॉल प्लीज़, कॉल अचानक से मत करिएगा, हज़ारों कॉल यहाँ पर आते हैं क्योंकि हमारे दो दो चैनल से, तो उसको हैंडल करने के लिए, उसको हैंडल करना हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है। प्लीज़ व्हाट्सअप करिएगा, ओके। सो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं Students, स्टूडेंट तो नहीं, मैं बच्चों को नहीं, मैं पेरेंट्स को बोल रहा हूँ, प्लीज़ पेरेंट्स कॉन्टैक्ट करें, क्योंकि these are paid classes, these are not free classes, okay. ये एक ट्यूशन की तरह है, ठीक है। तो व्हाट्सएप आप करोगे seven five zero three six double four one seven one, इस नंबर पे आप लोग प्लीज़ व्हाट्सएप करें, और जो भी इन्फॉर्मेशन होगी आपको यहाँ दिया जाएगा। अगर मुझे लगेगा कि आपसे बात करना है तभी मैं आपको, मतलब आप मेरे से एक टाइम ले सकते हो बात करने के लिए। अगर आपको और भी कोई डाउट्स है तो मैं आपको टाइम दे के तब मैं आपसे बात करूंगा, क्योंकि अचानक बहुत सारे कॉल्स आते हैं तो नंबर लगता है सबका, है ना, कि आज बात हुई किसी से, कल बात हुई, ऐसे बहुत सारे, है ना। तो शायद आज आपसे बात ना हो, किसी और दिन मैं आपको टाइम दूँ उसमें आपकी बात हो। लेकिन हाँ, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, एज सुन एज आप क्या करो, अपने आप को रजिस्टर कर लो। रजिस्टर कैसे करना है, यहाँ पर व्हाट्सएप आप करिए, सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जिससे कि आपकी सीट जो है सुरक्षित हो जाए। बिकॉज एक बार मैं बच्चों को ले लेता हूँ पहले, मान लीजिए फिफ्टीन Students मैंने लिए, अब मैं उस पर ही पूरे साल भर काम करूंगा अच्छी तरीके से, ओके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, तो जो बच्चे मेरे अंडर में आ गए मेरी क्लास में, मैं उसमें अच्छी तरीके से बच्चों पे काम करूंगा, मेहनत करूंगा, बच्चों को अच्छे अच्छे सवाल सिखाऊंगा, अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स को बहुत अच्छी तरीके से उनको मैं सिखाऊंगा, करेक्ट। तो इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए, ठीक है। And these are paid classes, so these are paid classes, So only parents can contact, ठीक है। बच्चे प्लीज़ कांटेक्ट ना करें, पेरेंट्स कांटेक्ट करें, व्हाट्सएप करिए। अगर आपको लगता है कॉल करना है तो आप कॉल कर सकते हो, ठीक है। और सभी पेरेंट्स को मैं सचेत करना चाहता हूँ एक बार कि कभी-कभी हम लोग बहुत बड़े ब्रांड को देख के कहीं एडमिशन ले लेते हैं, आप पूरा फीस एक साथ डिपॉजिट कर देते हो, ठीक है। देखिए ब्रांड से कुछ नहीं होता है, ब्रांड टीचर होता है, ठीक है। आपका टीचर ने कितने अच्छे तरीके से अपनी प्रैक्टिस करी, आप किसी ब्रांड में गए टीचर ही चेंज हो गया फिर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मेरी क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। और काफ़ी अनुभव मैंने पिछले तेरह से चौदह वर्षों में लिया हुआ है इस फील्ड में, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में, और मैं बहुत अच्छे अच्छे तरीके से चीज़ों को बता सकता हूँ बच्चों को, ठीक है। और एक चीज़ और, यूट्यूब वीडियोस से इन क्लासेस को कंपेयर ना करें, प्लीज़ ध्यान दें, यूट्यूब वीडियोस से इन क्लासेस को कंपेयर ना करें, ठीक। मतलब, मतलब देखिए यूट्यूब पर क्या है, सिर्फ वीडियोस हैं, इन क्लासेस में लाइव सेशन में बच्चा आएगा, वन टू वन इंटरेक्शन होगा, बच्चे से बात होगी, उसको एक मोटिवेशन मिलेगा, <clears throat> अपनी बात को सामने रख पाएगा। आप देखते हो, आप कमेंट करते हो, हर एक कमेंट का जवाब देना मेरे लिए पॉसिबल नहीं, तो आप सीधे लाइव आओगे ना, स्क्रीन लगी, स्पीकर लगा हुआ है, बात करोगे हमारी और आपकी बात होगी लाइव सेशन में, सवाल करेंगे अच्छे अच्छे। आपके पास एक होम ट्यूटर होगा, टेक्नोलॉजी की हेल्प से मैं आपके घर पे होऊँगा, आपके मोबाइल में होऊँगा, हम और आप लाइव सेशन में बात करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, सब्जेक्ट्स को सीखेंगे, करेक्ट, ओके। तो ये सारी चीज़ें, आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आई होगी। सभी पेरेंट्स को मैं एक बार नमस्कार करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। एज सुन एज इस नंबर पे व्हाट्सअप करिए और अपनी सीट को सुरक्षित करिए, यानी कि सुरक्षित इसलिए बिकॉज मैं फिर एडमिशन्स बंद कर देता हूँ, ये सबको पता है जो हमारे पुराने बच्चे हैं। मैं बहुत ही लिमिटेड Students लेता हूँ और उन पे काम करता हूँ। बच्चे ले लिए एक बार, टेन टू फिफ्टीन Students ले लिए, अब उन पे मेहनत करेंगे साल भर, ठीक है, उनका रिजल्ट ला के दिखाएंगे। तो ये सारी चीज़ें, करेक्ट। आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आई होंगी। चलिए मिलते हैं लाइव सेशन में, ऑल द बेस्ट।